Hello friends, welcome to RJ classes. इस वीडियो में आपको महत्वपूर्ण सिद्धांतों और उनके प्रतिपादक के बारे में बताया गया है। साइकोलॉजी में जो महत्वपूर्ण सिद्धांत दिए हैं और वो किसने दिए हैं, यानी कि उनके प्रतिपादक कौन हैं, उन सिद्धांतों के बारे में बताया गया है कौन कौन से सिद्धांत हैं और उनके प्रतिपादक कौन हैं। ये आपके अक्सर कर टेस्ट में पूछे जाते हैं, जो आपका सी टेट या यूपी टेट जो भी होता है एग्जाम, उसमें अक्सर कर इनमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आते ही आते हैं। इनमें से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये सिद्धांत किस मनोवैज्ञानिक का है। तो यहाँ पर कुछ सिद्धांत दिए हुए हैं आपके लिए। ये है आधुनिक मनोविज्ञान के जनक। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? William James. प्रकार्यवाद संप्रदाय के जनक भी विलियम जेम्स हैं। आत्म संप्रत्यय की अवधारणा ये भी विलियम जेम्स ने दी है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये तीनों विलियम जेम्स के हैं। यानी कि आधुनिक मनोविज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? विलियम जेम्स को। प्रकार्यवाद संप्रदाय के जनक कौन है? विलियम जेम्स हैं। और आत्म संप्रत्यय की अवधारणा भी विलियम जेम्स ने दी है। शिक्षा मनोविज्ञान के जनक एडवर्ड थॉर्नडाइक हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के जनक, ध्यान रखना, आधुनिक मनोविज्ञान के विलियम जेम्स हैं और शिक्षा मनोविज्ञान के थॉर्नडाइक हैं। प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, ये हम आपको पहले की वीडियोस में बता चुके हैं, जो अधिगम के सिद्धांत हैं, तो मुख्य सिद्धांतों के बारे में बताया गया है। चार सिद्धांत हैं मुख्य, उन अधिगम के उन चार सिद्धांतों के बारे में पहले के वीडियोस में हम बता चुके हैं। तो ये थॉर्नडाइक का सिद्धांत है अधिगम का प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, जिसे उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं, एस आर थ्योरी का सिद्धांत भी कहते हैं, अधिगम का बंध सिद्धांत और संबंधवाद का सिद्धांत भी कहते हैं। ये ध्यान रखने हैं आपको, ये थॉर्नडाइक के अधिगम के सिद्धांत के नाम हैं, जिन्हें अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है। तो ये सभी नाम आपको ध्यान रखने हैं, क्योंकि किसी भी नाम से पूछ लिया जा सकता है कि ये सिद्धांत किसका है। नेक्स्ट है बहुखंड या बहुतत्व बुद्धि का सिद्धांत। बहुखंड या बहुतत्व बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? ये भी थॉर्नडाइक ने दिया है। बिने साइमन बुद्धि परीक्षणों के प्रतिपादक। बिने साइमन बुद्धि परीक्षणों के प्रतिपादक कौन है? बिने और साइमन। इसे आप इजीली याद कर सकते हैं क्योंकि बिने साइमन बुद्धि परीक्षण का नाम है और प्रतिपादक भी बिने और साइमन हैं। बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता कौन है? बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता हैं बिने।
एक खंड बुद्धि का सिद्धांत, एक खंड बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? बिने ने। एक खंड बुद्धि यानी कि बुद्धि ऐसी जिसके खंड नहीं किए जा सकते हैं, मतलब उसको विभाजित नहीं किया जा सकता, बुद्धि एक है, तो इसका सिद्धांत दिया बिने ने। दो खंड बुद्धि का सिद्धांत ये दिया स्पीयरमैन ने, यानी कि उन्होंने कहा कि बुद्धि के खंड किए जा सकते हैं, यानी कि बुद्धि दो बुद्धि को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है, तो दो खंड बुद्धि का सिद्धांत दिया स्पीयरमैन ने। तीन खंड बुद्धि का सिद्धांत भी स्पीयरमैन ने दिया। बाद में उन्होंने कहा कि बुद्धि को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है, इसमें तीन फैक्टर होते हैं बुद्धि के। तो दो खंड सिद्धांत और तीन खंड सिद्धांत बुद्धि का ये दोनों स्पीयरमैन के हैं और एक खंड सिद्धांत बिने का है। नेक्स्ट है सामान्य व विशिष्ट तत्वों के सिद्धांत के प्रतिपादक। सामान्य और विशिष्ट दोनों प्रकार के तत्वों के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? स्पीयरमैन है। त्रिआयाम बुद्धि का सिद्धांत, ये त्रिआयाम बुद्धि का सिद्धांत है, ये गिलफोर्ड ने दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। वो तीन खंड बुद्धि का सिद्धांत था जो स्पीयरमैन ने दिया था, तीन खंड, और ये त्रिआयाम बुद्धि का सिद्धांत है जो गिलफोर्ड ने दिया है। बुद्धि संरचना का सिद्धांत, ये भी गिलफोर्ड का है, बुद्धि संरचना का सिद्धांत। समूह खंड बुद्धि का सिद्धांत ये थर्स्टन ने दिया है। उन्होंने कहा है कि समूह खंड यानी कि बहुत सारे खंड होते हैं बुद्धि के, यानी कि ग्रुप फैक्टर बताया उन्होंने बुद्धि के सिद्धांत का, <coughs> ये थर्स्टन ने दिया है। क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक, क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक थर्स्टन हैं। न्यायदर्श या प्रतिदर्श बुद्धि का सिद्धांत, जिसे वह घटक भी कहते हैं, न्यायदर्श और प्रतिदर्श बुद्धि का सिद्धांत दिया थॉमसन ने। पदानुक्रमिक यानी कि क्रमिक महत्व बुद्धि का सिद्धांत बर्ट एवं बर्नर ने दिया है। पदानुक्रमिक बुद्धि का सिद्धांत, जिसे क्रमिक महत्व का सिद्धांत भी कहते हैं, ये बर्ट एवं बर्नर ने दिया है। तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत, बुद्धि तरल और ठोस होती है, ये सिद्धांत दिया है आर बी केटल ने। बुद्धि क और बुद्धि ख का सिद्धांत, क बुद्धि और ख बुद्धि का सिद्धांत दिया है हैब ने। बुद्धिलब्धि ज्ञात करने के सूत्र के प्रतिपादक हैं विलियम स्टर्न, यानी कि बुद्धिलब्धि ज्ञात करने का जो सूत्र है उस सूत्र के प्रतिपादक हैं विलियम स्टर्न। संरचनावाद संप्रदाय के जनक, संरचनावाद संप्रदाय के जनक हैं विलियम वुंट एवं टिचनर।
प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम वुंट। विकासात्मक मनोविज्ञान के प्रतिपादक जीन पियाजे। इन्होंने विकासात्मक मनोविज्ञान के प्रतिपादक हैं ये। और संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत भी जीन पियाजे ने दिया था। जो विकास के सिद्धांत होते हैं उसमें संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे ने दिया था। नेक्स्ट है मूल प्रवृत्तियों के सिद्धांत के जन्मदाता, यानी कि जो मूल प्रवृत्तियां होती हैं उस सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? विलियम मैकडूगल। ये ध्यान रखना है आपको कि मूल प्रवृत्तियों के सिद्धांत किसने दिया था, मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत वो मैकडूगल ने दिया था। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, ये अभी अधिगम का सिद्धांत है सीखने का। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत जो स्किनर ने दिया था, जो जो ये प्रयोग उन्होंने चूहे पर किया था, इसे सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत भी कहते हैं। अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत पैवलोव ने दिया था। ये इन्होंने प्रयोग कुत्ते पर किया था। इसे संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत भी कहते हैं और शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत भी कहते हैं। नेक्स्ट है प्रवलन यानी कि पुनर्वलन का सिद्धांत। ये पुनर्वलन का सिद्धांत दिया है सी एल हल ने। अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत ये दिया है कोहलर ने। सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत कोहलर, वर्दाइमर और कोफका इन तीनों ने दिया है। ये भी अधिगम का सिद्धांत है, सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत अधिगम का सिद्धांत है। ये कोहलर, वर्दाइमर और कोफका ने दिया था। ये तीनों गेस्टाल्टवादी हैं, इसलिए इसे गेस्टाल्टवादी सिद्धांत भी कहते हैं। गेस्टाल्टवाद संप्रदाय के जनक, और गेस्टाल्टवाद संप्रदाय के जनक भी इन्हीं तीनों को कहा जाता है, इसीलिए इस सिद्धांत को गेस्टाल्टवादी सिद्धांत भी कहते हैं। मनोविज्ञान के व्यवहारवादी संप्रदाय के जनक, व्यवहारवादी संप्रदाय के जनक कौन है? वाटसन। सामाजिक अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया था अल्बर्ट बंडूरा ने। अल्बर्ट बंडूरा ने दिया था सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। पुनरावृत्ति का सिद्धांत स्टैनले हॉल ने दिया था। मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत ये एरिक एरिक्सन ने दिया था। किंडरगार्टन विधि के प्रतिपादक, किंडरगार्टन विधि के प्रतिपादक हैं फ्रोबेल। डाल्टन विधि के प्रतिपादक हैं मिस हेलन पार्कहर्स्ट। और मांटेसरी विधि के प्रतिपादक हैं मैडम मारिया मांटेसरी।
नेक्स्ट है मनोविश्लेषणवाद के जनक। मनोविश्लेषणवाद के जनक हैं सिगमंड फ्रायड। भाषा विकास का सिद्धांत, भाषा विकास का सिद्धांत दिया है चोम्स्की ने। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण यानी कि टी ए टी विधि के प्रतिपादक कौन है? मॉर्गन एवं मुरे। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण यानी कि टी ए टी विधि के प्रतिपादक हैं मॉर्गन एवं मुरे। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। बाल अंतर्बोध परीक्षण यानी कि सी ए टी, बाल अंतर्बोध परीक्षण यानी कि सी ए टी, इस विधि के प्रतिपादक हैं लियोपोल्ड बैलक। रोर्शा स्याही धब्बा परीक्षण यानी कि आई बी टी, रोर्शा स्याही धब्बा परीक्षण यानी कि आई बी टी, इस विधि के प्रतिपादक हैं हरमन रोर्शा। वाक्य पूर्ति परीक्षण यानी कि एस सी टी, वाक्य पूर्ति परीक्षण विधि के प्रतिपादक एस सी टी विधि के प्रतिपादक हैं पाइन एवं टेंडलर। खेल प्रणाली के जन्मदाता, खेल प्रणाली के जन्मदाता हैं फ्रोबेल। किंडरगार्टन विधि के भी हैं फ्रोबेल और खेल प्रणाली के भी हैं फ्रोबेल। ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक, ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक हैं H E Armstrong. Stanford Binet scale परीक्षण के प्रतिपादक, स्टैनफोर्ड बिने स्केल परीक्षण के प्रतिपादक, ये एक बुद्धि परीक्षण है, इसके प्रतिपादक हैं टर्मन। पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण के प्रतिपादक, पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण ये भी बुद्धि परीक्षण है। ये बुद्धि परीक्षण के बारे में इसकी वीडियो हम पहले आप बना चुके हैं, इसे आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर कि बुद्धि परीक्षण कौन-कौन से होते हैं। तो पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण के प्रतिपादक हैं S D Porteus. Wechsler value test, Wechsler value test ये भी बुद्धि परीक्षण है, तो वेशलर वैल्यू टेस्ट इसके प्रतिपादक डी वेशलर हैं। आर्मी अल्फा परीक्षण, आर्मी अल्फा परीक्षण इसके प्रतिपादक हैं आर्थर एस ओटिस, ये भी बुद्धि परीक्षण है आर्मी अल्फा परीक्षण। आर्मी बीटा परीक्षण ये भी बुद्धि परीक्षण है, इसके प्रतिपादक हैं आर्थर एस ओटिस। नेक्स्ट है बाल अपराध विज्ञान का जनक। बाल अपराध विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? सीजर लोम्ब्रोसो को। बाल अपराध विज्ञान का जनक। ब्रेल लिपि के प्रतिपादक लुई ब्रेल। ब्रेल लिपि आप जानते होंगे, जो अंधे होते हैं, ब्लाइंड पर्सन होते हैं, उनके लिए ये लिपि बनाई जाती है ब्रेल लिपि, जिसमें डॉट्स बनी होती हैं उभरी हुई, जिन्हें छूकर वो पहचानते हैं अपने लेटर्स को। तो ब्रेल लिपि के प्रतिपादक हैं लुई ब्रेल।
नैतिक विकास का सिद्धांत, नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है कोलबर्ग ने। ये विकास का सिद्धांत है, बाल विकास के सिद्धांत है ये। तो नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है कोलबर्ग ने। सामाजिक विकास का सिद्धांत, ये सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया है वाइगोत्स्की ने। और संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत ये हम आपको पहले बता चुके हैं, जो दिया था जीन पियाजे ने। तो ये विकास के सिद्धांत हैं। तो यहाँ पर ये आपको सिद्धांत और उनके प्रतिपादक के बारे में बताया गया है कि कौन-कौन से सिद्धांत हैं और उनके कौन-कौन से प्रतिपादक हैं। तो ये आपको इसमें आपके टेस्ट में निश्चित ही इसमें से क्वेश्चंस आते हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, इसलिए इन्हें आप बहुत अच्छे से तैयार कर लें। Thank you.